Hello everyone, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि सीरम का हिंदी में क्या मतलब होता है। तो सीरम का हिंदी अर्थ होता है सीरम या फिर रस, लस, टीका, मैदा, यानी रक्त सीरम। तो आ, मेडिकल उसमें मेडिकल लाइन में सीरम शब्द का उपयोग जो किया जाता है वो रक्त का वह तरल हिस्सा होता है जिसमें रक्त कोशिकाएं और थक्का बनाने वाले कारक नहीं होते हैं। जब रक्त को थक्का जमने दिया जाता है रक्त का, तो जो तरल पदार्थ ऊपर उठता है उसे सीरम कहते हैं। इसका उपयोग विभिन्न प्रकार के परीक्षणों में किया जाता है, जैसे रक्त समूह का निर्धारण, रोगों का पता लगाना आदि। त्वचा का सीरम भी होता है, जैसे सौंदर्य उत्पादों में सीरम एक हल्का केंद्रित तरल होता है जो त्वचा को पोषण देने और विशिष्ट समस्याओं का समाधान करने के लिए उपयोग किया जाता है। सत्य बुलवाने की औषधि। पुराने समय में सीरम शब्द का उपयोग एक काल्पनिक औषधि के लिए किया जाता था, जिसके बारे में माना जाता था कि यह किसी व्यक्ति से सच बुलवाने में मदद करती है। तो इसके साथ इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching.